nagpur शहर से लापता हुए दो व्यापारियों के अपहरण के मामले ने एक भयानक घटना का रूप ले लिया है, जिससे पूरी उपराजधानी दहल उठी है, क्योंकि शहर से अगवा किए गए दो युवा व्यापारियों की वर्धा में हत्या कर दी और गुरुवार को तलेगांव के पास वर्धा नदी में दोनों की लाशों को फेंक दिया गया। जिन दो युवा व्यापारियों के बारे में कुछ दिन पहले लापता होने की सूचना मिली थी, उनकी बेरहमी से हत्या के इस मामले ने सभी को झकझोर कर रख दिया है। एक पीड़ित का शव मिल गया है, जबकि दूसरे का फिलहाल पता नहीं चल पाया है।
जानकारी के मुताबिक कुछ दिन पहले दोनों ही व्यापारियों के अचानक गायब होने की शिकायत उनके परिजनों ने बर्डी और सोनेगांव पुलिस स्टेशन में दर्ज कराई थी। पुलिस दोनों ही व्यापारियों की तलाश में जुटी थी। पुलिस ने दोनों का पता लगाने के लिए एक गहन खोज अभियान भी शुरू किया था, लेकिन दोनों का पता खुद ब खुद पुलिस को गुरुवार सुबह ही लग गया, जब पीड़ितों में से एक का शव वर्धा नदी से बरामद किया गया। बताया जा रहा है कि पहले दोनों व्यापारियों का अपहरण किया गया, फिर दोनों ही व्यापारियों को निर्दयतापूर्वक गोली मार दी गई और दोनों के शव को नदी में फेंक दिया गया। पहले दोनों व्यापारियों का अपहरण, उसके बाद निर्मम तरीके से उनकी हत्या कर उन्हें नदी में बहा देना, इसका मकसद फिलहाल स्पष्ट नहीं है। पुलिस ने मामले की गहन जांच शुरू कर दी है। फिलहाल एक पीड़ित व्यापारी का शव मिल गया है, जबकि दूसरे का पता नहीं चल पाया है। पुलिस दूसरे की तलाश कर रही है। INBCN news के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।